मुन्ना देश की सबसे मश्वूर बागों में से एक देश में सबसे ज़ादा उम्रु तक जीविए रिटने के लिट टाइगर का जन्म वडश 2002 में हुआ था काना टाइगर रिजर्व में एक गाइट ने अपने मित्र के नाम पर बाग को मुन्ना कहकर पुकारा था तभी से टी सेविंटीन मुन्ना नाम से पहचाना जाने लगा मुन्ना की सबसे बड़ी विशिष्टा थी उसके माथे पर प्राकिर्टिक रूप से सी एटी कैट लिखा हुआ होना काना नेशनल पार्क के सबसे टाफ़त पर मुन्ना ने परेटकों को कभी नुपसान नहीं पहुँचाया यही वज़ए है कि मुन्ना परेटकों के कैमरे में सबसे जादा कैट हुआ उम्र की ढहलान पर मुन्ना ने काना में खुद को हाशी पर कल लिया था उसका एक पैर लगवा ग्रस्थ हो गया था जिससे उसे शिकार करने में मुश्किल होने लगी थी वही दूसरे बागों से नुकसान की आशंका बनने लगी थी इसी कारण प्रवंदन द्वारा वर्ष 2019 में मुन्ना को भोपाल स्थिख वन विहार राष्टियों ध्यान शिफ्ट कर दिया गया जहां मार्च 2021 में मुन्ना ने दुनिया को अलविदा कह दिया आज भले ही मुन्ना हमारे बीच ना हो लेकिन उसकी यादें परियाटकों और बाग प्रेमियों के जहन में हमेशा जिन्दा रहेंगी